Hello Friends, मैं हूं इरफान और आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल्स पे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको अंडे से चूजे निकलने वाले मशीन के बारे में बताने जा रहा हूं, जिस मशीन को इंक्यूबेटर भी कहा जाता है, जो मैंने खुद से बनाया हूं। तो चलिए आज मैं आपको हमारे द्वारा बनाए गए इंक्यूबेटर को दिखाता हूं। तो फ्रेंड्स, ये रहा हमारा इंक्यूबेटर। ये जो बॉक्स आप देख रहे हैं ये Tharmacol का बॉक्स है, जो मैंने फिश मार्केट से इसे परचेस किया हूँ। इसके ऊपर जो लगा हुआ है ये controller है, यहाँ पे टेम्परेचर कंट्रोल कर रहा है और यहाँ पे ह्यूमिडिटी कंट्रोल कर रहा है। तो चलिए इसके अंदर का भी नज़ारा मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने एक ग्लास लगाया हूँ अंदर का नज़ारा देखने के लिए। अभी light ऑफ है इसलिए आपको नहीं दिखाई दे रहा होगा कुछ भी। तो इसके अंदर मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें मैंने कुछ अंडे भी रखे हैं, जिसमें कि अभी 22 एग्स है। यहाँ पे ये जो है सेंसर लगा हुआ है जो टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी को यहाँ से कंट्रोल कर रहा है। इसके साइड में आप देखेंगे तो मैंने दो होल्डर का यूज़ किया था शुरुआत में। दो बल्ब लगाने से टेम्परेचर ज़्यादा हीट कर रहा था, जिसकी वजह से मैंने सिर्फ अभी एक बॉल का ही यूज़ कर रहा हूँ। ये हमारा फैन लगा हुआ है 12 वोल्ट का, और साइड में पानी का एक जग रखा हुआ है। इसमें एक कुटी मैंने रखा हूँ अंडे को रखने के लिए। इसमें 22 एग्स है, जिसमें कि दो कड़कनाथ का एग मैंने रखा हूँ। ये जो दोनों आप देख रहे होंगे यहाँ पे, ये वाली और ये वाली, दोनों कड़कनाथ का एग है। अभी इसका रिजल्ट क्या होगा मैं आपको उसका भी वीडियो बना करके आपको दिखाऊंगा ज़रूर। ये पहली बार मैंने इंक्यूबेटर बनाया और इसमें अंडे को मैंने पहली बार एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ। अगर देखिए light जल चुका है, टेम्परेचर मैंने सेट किया हूँ यहाँ पे 37.5 से 37.9, तो यहाँ पे अभी 37.5 हो चुका है, तो ऑटोमेटिक बल्ब जो है ऑन हो गया है। ह्यूमिडिटी अभी हमारा 47.5 शो कर रहा है, क्योंकि मैंने अभी बॉक्स को ओपन कर दिया हूँ। यहाँ सारा कनेक्शन मैंने खुद से ही किया हूँ इसमें। आशा करता हूँ कि इसका रिज़ल्ट अच्छा होगा, मेहनत किया हूँ तो ज़रूर इसका रिज़ल्ट अच्छा मिलेगा। तो फ्रेंड्स, हमारे अगर इस चैनल्स पे अगर आप नए हैं तो चैनल्स को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, क्योंकि इस चैनल्स पे आपको इंक्यूबेटर से रिलेटेड, हैचिंग से रिलेटेड और पोल्ट्री फार्मिंग से रिलेटेड, देसी मुर्गी फार्मिंग से रिलेटेड वीडियोस आपको देखने को मिलेगी।